Hello viewers, daily PCS GK के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले पिछले सेशन के अभ्यास प्रश्न से। हमने आपसे पूछा था, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस थे ए 19 सितंबर, बी 20 सितंबर, सी 21 सितंबर या फिर डी 22 सितंबर। तो इसका सही जवाब था ऑप्शन सी 21 सितंबर। दरअसल हर साल 21 सितंबर को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है, तो इस तरह ऑप्शन सी सही आंसर हो जाता है। इसका मकसद शांति के आदर्शों को मजबूती प्रदान करना है। इस वर्ष इस दिवस की theme end racism build peace रखी गई है। संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी यूएनजीए द्वारा इसे 24 घंटे अहिंसा और संघर्ष विराम का पालन करके शांति के आदर्शों को मजबूत करने के लिए समर्पित दिन के तौर पर घोषित किया गया है। गौरतलब है कि वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में यूएनजीए द्वारा इस दिवस की शुरुआत की गई थी। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस या जीईएम जेम को कब लॉन्च किया गया था? ए 2015, बी 2016, सी 2017 या फिर डी 2018। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी 2016। हाल ही में गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस या जीईएम जेम ने एक वित्तीय वर्ष यानी 2021-22 में खरीद मूल्य के 1 लाख करोड़ रुपए के मील के पत्थर को पार कर लिया है। अब बात करें जेम या गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस की, तो ये आवश्यक सामान्य उपयोग की वस्तुओं और सेवाओं की खरीद के लिए वन स्टॉप राष्ट्रीय सार्वजनिक खरीद पोर्टल है। इसे 2016 में लॉन्च किया गया था, इसलिए ऑप्शन बी सही उत्तर है। ये विभिन्न सरकारी विभागों, संगठनों, सार्वजनिक उपक्रमों द्वारा आवश्यक सामान्य उपयोग की वस्तुओं और सेवाओं की ऑनलाइन खरीद की सुविधा प्रदान करता है। इसका लक्ष्य सार्वजनिक खरीद में पारदर्शिता, दक्षता और गति को बढ़ाना है। आपको बता दें कि जेम पर उपलब्ध वस्तुओं और सेवाओं के लिए मंत्रालयों व केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों यानी सीपीएसईज द्वारा वस्तुओं एवं सेवाओं की खरीद करना अनिवार्य है। ये सरकारी उपयोगकर्ताओं को उनके पैसे का सर्वोत्तम मूल्य प्राप्त करने की सुविधा के लिए ई बोली और रिवर्स ई नीलामी जैसे उपकरण भी प्रदान करता है। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय इसका नोडल मंत्रालय है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस देश के साथ मिस्र यानी इजिप्ट की सीमा नहीं लगती है? लीबिया, चाड, सूडान या फिर इजराइल? तो सही जवाब है ऑप्शन बी चाड। हाल ही में भारत और मिस्र रक्षा क्षेत्र में आपसी सहयोग बढ़ाने के उद्देश्य से प्रस्तावों की समयबद्ध तरीके से पहचान करने पर सहमत हुए हैं। मिस्र की बात करें तो ये अफ्रीका के उत्तर पूर्वी कोने में स्थित एक देश है। इसकी राजधानी काहिरा है और इसकी सीमाएं पश्चिम में लीबिया से, दक्षिण में सूडान से और उत्तर पूर्व में इजराइल से लगती हैं, इसलिए ऑप्शन बी सही उत्तर है। उत्तर में इसकी तटरेखा भूमध्य सागर से लगती है और पूर्व में इसकी तटरेखा लाल सागर और अकाबा की खाड़ी से लगती है। सिनाई प्रायद्वीप मिस्र का उत्तर पूर्वी छोर है और पूर्व में इजराइल और गाजा पट्टी से जुड़ा हुआ है। ये अफ्रीका को एशिया से जोड़ने वाला त्रिभुजाकार प्रायद्वीप है।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। उत्तर वैदिक काल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए, इस काल में श्याम अयस तांबा को कहा गया है। बी, shatpath bramhan में हल के संबंध में वर्णन किया गया है। सी, महाभारत महाकाव्य में कुरुकुल के इतिहास का वर्णन है। या फिर डी, इस काल में संग्रहित का कार्य कर एकत्र करना था। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, इस काल में श्याम अयस तांबा को कहा गया है। उत्तर वैदिक काल में लौह धातु को श्याम अयस या कृष्ण अयस कहा गया है, इसलिए विकल्प ए सही आंसर है। इस काल के लोग लोहे के बने हथियारों और औजारों का प्रयोग करते थे। shatpath bramhan में हल के संबंध में वर्णन किया गया है। महाभारत महाकाव्य में वर्णित कुरुकुल दो प्रमुख कबीलों, भरत और पुरु एक होकर बना था। कुरुकुल का इतिहास महाभारत युद्ध को लेकर प्रसिद्ध है, जिसके संबंध में महाभारत महाकाव्य विख्यात है। इस काल में संग्रहित का कार्य कर एकत्र करना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। PM प्रणाम योजना संबंधित है किसानों के लिए सिंचाई सुविधा से, फसलों का उचित मूल्य प्रदान करने से, जैव उर्वरकों से या फिर भू स्वामित्व के पंजीकरण से। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। केंद्र सरकार पीएम प्रणाम योजना नामक एक नई योजना शुरू करने पर विचार कर रही है। इस योजना का पूरा नाम PM promotion of alternate nutrients for agricultural management योजना है। इसका मकसद राज्य को प्रोत्साहन देकर रासायनिक उर्वरकों के उपयोग को कम करना है। इसमें जैव उर्वरकों और जैविक उर्वरकों के संयोजन के साथ उर्वरकों के संतुलित उपयोग को प्रोत्साहित किया जाएगा। इस योजना का कोई अलग बजट नहीं होगा। इसे उर्वरक विभाग द्वारा संचालित योजनाओं के तहत मौजूदा उर्वरक सब्सिडी की बचत के माध्यम से वित्त पोषित किया जाएगा। सब्सिडी बचत का 50 प्रतिशत उस राज्य को अनुदान के रूप में दिया जाएगा जो पैसा बचाता है। एक वर्ष में यूरिया के रासायनिक उर्वरक उपयोग को कम करने की गणना की तुलना पिछले तीन वर्षों के दौरान यूरिया की औसत खपत से की जाएगी। इस उद्देश्य के लिए उर्वरक मंत्रालय के डैशबोर्ड एकीकृत उर्वरक प्रबंधन प्रणाली यानी I F M S पर उपलब्ध डेटा का उपयोग किया जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। core banking के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, इसका तात्पर्य एक नेटवर्क से जुड़ी सभी बैंक शाखाओं द्वारा मुहैया कराई जाने वाली बैंकिंग सेवाओं से है। और कथन दो, सी ओ आर ई यानी कोर का अर्थ centralised online real time exchange है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है। ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या फिर डी ना तो एक और ना ही दो। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी एक और दो दोनों। हाल ही में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने नई दिल्ली में फिक्की द्वारा आयोजित भारत में वित्त का भविष्य विषय पर एक कार्यक्रम को संबोधित किया। इसमें उन्होंने भारत में वित्तीय सेवाओं का भविष्य, बैंकिंग और संबंधित सेवाओं के अधिकाधिक डिजिटलीकरण से संचालित होने की बात कही। अब बात करते हैं core banking की, तो इसका पूरा नाम centralised online real time exchange है। इसका तात्पर्य एक नेटवर्क से जुड़े सभी बैंक शाखाओं द्वारा मुहैया कराई जाने वाली बैंकिंग सेवाओं से है। इसका प्रयोग बैंकों की शाखाओं को एक दूसरे के साथ नेटवर्क से जुड़ने के कारण प्राप्त होने वाली सेवाओं के लिए करते हैं। core banking की सुविधा वाले बैंक में यदि किसी भी शाखा में रुपए जमा किए जाते हैं तो जमा रुपयों का लेखा जोखा बैंक के केंद्रीय सर्वर पर अंकित हो जाता है।
उसी समय देश में उसी बैंक की किसी भी शाखा से वही रुपए निकाले जा सकते हैं। चलिए अगला सवाल। भारत में त्वरित सुधारात्मक कार्रवाई यानी pca को कब प्रस्तुत किया गया था? आपके ऑप्शन है ए 2000 में, बी 2001 में, सी 2002 में या फिर डी 2003 में। सही उत्तर है ऑप्शन सी 2002। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक यानी RBI ने Central Bank of India को अपने pca फ्रेमवर्क से हटा दिया है। pca फ्रेमवर्क की बात करें तो इसका पूरा नाम त्वरित सुधारात्मक कार्रवाई फ्रेमवर्क यानी प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क है। इसे 2002 में लॉन्च किया गया था, इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। ये RBI द्वारा प्रस्तुत किया गया गुणात्मक उपकरण है। इसका उद्देश्य उचित समय पर पर्यवेक्षी हस्तक्षेप को सक्षम बनाना एवं प्रभावी बाजार अनुशासन के लिए एक उपकरण के रूप में कार्य करना है। अर्थात ये बैंकों को अत्याधुनिक नुकसान से बचाता है। ये समय पर उपचारात्मक उपायों को शुरू और लागू करने की अपेक्षा रखता है ताकि उसकी वित्तीय स्थिति बहाल की जा सके। इसके तहत बैंक के वित्तीय स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए कमजोर बैंकों पर प्रत्यक्ष कार्रवाई की जाती है। इसमें संकटग्रस्त बैंकों पर आकलन, निगरानी, नियंत्रण और सुधारात्मक कार्रवाई के लिए कुछ सतर्कता बिंदु शामिल होते हैं। pca फ्रेमवर्क RBI को फ्रेमवर्क में निर्धारित सुधारात्मक कार्रवाइयों के अलावा किसी भी समय कोई अन्य कार्रवाई जैसा कि वह किसी भी समय उचित समझे करने से नहीं रोकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में लॉन्च की गई SCALE app किस क्षेत्र से संबंधित है? ए कृषि क्षेत्र, बी चमड़ा क्षेत्र, सी वस्त्र उद्योग या फिर डी मत्स्य क्षेत्र। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी चमड़ा क्षेत्र। हाल ही में केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने SCALE यानी स्केल, जिसका पूरा नाम skill certification assessment for leather employees है, ऐप लॉन्च की। ये चमड़ा उद्योग के कौशल, सीखने, मूल्यांकन और रोजगार की जरूरतों के लिए वन स्टॉप समाधान प्रदान करता है, इसलिए ऑप्शन बी सही आंसर है। लेदर स्किल सेक्टर काउंसिल यानी LSSC ने इस एंड्रॉयड ऐप स्केल को विकसित किया है। स्केल स्टूडियो ऐप चमड़े के शिल्प में रुचि रखने वाले लोगों को अत्याधुनिक स्टूडियो से ऑनलाइन लाइव स्ट्रीम कक्षाओं की अनुमति देता है। आपको बता दें कि चमड़ा क्षेत्र देश में बड़े पैमाने पर रोजगार पैदा करने में एक प्रमुख भूमिका निभाता है, जिसमें वर्तमान में 44 लाख से अधिक लोग कार्यरत हैं। चलिए अगला सवाल, भारतीय संविधान का कौन सा भाग राज्य के विधानमंडल से संबंधित है? ए भाग चार, बी भाग पाँच, सी भाग छः या फिर डी भाग सात। तो सही जवाब है ऑप्शन सी भाग छः। हाल ही में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने राज्य के विधानमंडल और संसद के बीच अनुशासन एवं समन्वय होने की बात कही है। भारतीय संविधान के भाग छह का अध्याय तीन राज्य के विधानमंडल से संबंधित है, इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। इस अध्याय का शीर्षक राज्य का विधानमंडल रखा गया है। इसमें अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से 212 तक शामिल हैं। अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में उल्लिखित है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल होगा और विधानमंडल में राज्यपाल और विधानसभा अभिन्न हिस्से होंगे। जिन राज्यों में विधान परिषद है उनका विधानमंडल इन दोनों के साथ उसे जोड़ने से पूरा होगा। चलिए अगला सवाल, विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में चार पदक जीतने वाला पहला भारतीय कौन है? विनेश फोगाट, साक्षी मलिक, रवि कुमार दहिया या फिर bajrang punia. तो सही जवाब है ऑप्शन डी, bajrang punia. हाल ही में भारत के bajrang punia ने सर्बिया के बेलग्रेड में वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप 2022 में कांस्य पदक जीता। उन्होंने पुरुषों के पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में ये पदक जीता है। उन्होंने प्योर्टो रिको के सेबेस्टियन सी रिवेरा को 11-9 से हराया। इस चैंपियनशिप में पुनिया का ये चौथा पदक है। इसके साथ ही वह विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में चार मेडल जीतने वाले पहले भारतीय पहलवान बन गए हैं, इसलिए ऑप्शन डी सही आंसर है। गौरतलब है कि वर्ष 2013 में पुनिया ने 60 किलोग्राम वर्ग में कांस्य जीतकर अपना पहला विश्व पदक हासिल किया था। इसके बाद उन्होंने 2018 एवं 2019 में क्रमशः रजत और कांस्य पदक जीता था। चलिए बढ़ते हैं आज के दसवें और अंतिम प्रश्न की ओर। अल्जाइमर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, ये एक Neurological Disorder है। दो, ये dementia का एक प्रमुख कारण है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा है, कौन सी कथन सही है या सही है। ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या फिर डी ना तो एक और ना ही दो। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी एक और दो दोनों। हाल ही में Alzheimer Disease इंटरनेशनल यानी एडीआई द्वारा world Alzheimer's report 2022 जारी की गई। ये रिपोर्ट दुनिया भर में dementia से पीड़ित लोगों के लिए आवश्यक निदान के बाद के उपचार, देखभाल और सहायता सेवाओं में सुधार पर केंद्रित है। गौरतलब है कि 21 सितंबर को विश्व अल्जाइमर दिवस के रूप में मनाया जाता है। अल्जाइमर रोग या Alzheimer's Disease की बात करें तो एक Neurological Disorder है, इसलिए कथन एक सही हो जाता है। इसमें मस्तिष्क की तंत्रिका कोशिकाएं मृत हो जाती हैं। इसके कारण रोगी की शारीरिक और मानसिक स्थिति कमजोर हो जाती है। उसे कुछ भी याद नहीं रहता है। उसके निर्णय लेने की क्षमता घट जाती है और स्वभाव में लगातार परिवर्तन आदि होता रहता है। आमतौर पर 55 से 60 वर्ष की आयु वर्ग के लोगों में अल्जाइमर dementia का प्रमुख कारण है, इसलिए कथन दो भी सही है। dementia रोग मानसिक रोगों का एक समूह होता है जिसमें व्यक्ति की बौद्धिक क्षमता घट जाती है, इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। चलिए अब नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। रेलवे सुरक्षा बल यानी आरपीएफ को संघ के एक सशस्त्र बल का दर्जा कब दिया गया? आपके ऑप्शन है ए उन्नीस सौ सत्तावन, बी उन्नीस सौ उनसठ, सी उन्नीस सौ छियासठ या फिर डी उन्नीस सौ पिचासी। तो इस सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। मुलाकात होगी अगले एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद।